ये मूवी एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसकी आंखों से आंसू की जगह नूडल्स निकलते हैं। तो चलिए बगैर देर किए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मूवी के स्टार्टिंग में हम एक लड़की को देखते हैं जो एक सड़क के किनारे अकेले जा रही है। उसका चेहरा बहुत ज़्यादा उदास लग रहा है। दरअसल उसकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं है और इन सब बातों को लेकर वो गहरी सोच में डूबी हुई है। उसके बाद हम उसे घर के पास के एक मिनी स्टोर से कुछ सामान खरीदते हुए देखते हैं। वो लड़की पैसे देने के लिए कैशियर के पास जाती है, लेकिन उसके पास इतने भी पैसे नहीं होते कि वो सब कुछ खरीद सके जो वो खरीदना चाहती थी। आखिरकार उसके पास जितने पैसे थे उसमें वो जितना कुछ सामान खरीद सकती थी उन्हें वो खरीद कर अपने घर में जाती हैं, जहां हम उसके घर में उसकी माँ को देखते हैं। वो अपनी माँ के साथ इस घर में अकेली रहती हैं क्योंकि उसके पिता की मृत्यु बहुत समय पहले हो चुकी है। वो अपनी माँ को बेडरूम में आराम करने के लिए ले जाती है, जिसके बाद हम देखते हैं उसके पास अपना एक प्यारा सा कुत्ता भी है जिससे वो बहुत प्यार करती है। उसके बाद अगले सीन में हम उस लड़की को देखते हैं जो डाइनिंग टेबल में उदास बैठी हुई है। दरअसल उसके बहुत सारे बिल्स के पेमेंट्स पेंडिंग है और उसके पास इतने पैसे नहीं है कि वो उन बिल्स को पे कर सके, इसलिए वो निराश होकर रोने लगती है। तभी हम देखते हैं कि कुछ नूडल्स डाइनिंग टेबल पर गिर जाते हैं। ये देखकर उस लड़की को बहुत आश्चर्य हो जाता है। वो एकदम से हैरान हो जाती है। तभी उसे पता चलता है कि जब वो रोती है तो उसकी आंखों से आंसू की जगह नूडल्स निकल रहे हैं। उसे कुछ समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है, जिसके बाद वो उन नूडल्स को खाकर देखती है जो कि बहुत स्वादिष्ट होते हैं। शाम को वो लड़की अपनी माँ को वही नूडल्स खाने के लिए देती है और उसकी माँ उन स्वादिष्ट नूडल्स को बहुत पसंद करती है। तभी उस लड़की के मन में एक आइडिया आता है कि क्यों ना उसकी आंखों से निकलने वाले इन स्वादिष्ट नूडल्स को बेचकर मैं कुछ पैसे कमाऊं। तभी हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है, जहां वो लड़की एक काउंटर पर उन नूडल्स को बेचने के लिए रखती है, जहां लोगों को उसके नूडल्स बहुत पसंद आते हैं और देखते ही देखते उन नूडल्स को खरीदने के लिए लोगों की लाइन लग जाती है। यह देखकर उस लड़की के खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता। अगर नूडल्स का स्टॉक खत्म भी हो जाए तो भी उसे कोई चिंता नहीं है, उसे सिर्फ रोने की ज़रूरत है। लेकिन लोग ये बात नहीं जानते कि वो जिस नूडल्स को पसंद कर रहे हैं वो इस लड़की की आंखों से निकल रहे हैं। वो तो मज़े से इन स्वादिष्ट नूडल्स का मज़ा ले रहे हैं। वो लड़की इन नूडल्स से काफ़ी पैसे कमा लेती है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और एक दिन हम देखते हैं कि जब नूडल्स का स्टॉक खत्म हो जाता है तो वो लड़की इसे फिर से बनाने की कोशिश करती है, लेकिन इस बार जब वो रोती है तो उसकी आंखों से नूडल्स नहीं निकलते, जिससे वो लड़की परेशान हो जाती है और वो हर एक कोशिश करके देखती है जिससे कि उसकी आंखों से फिर से नूडल्स निकलना चालू हो जाए। वो अपने ही पैर को चोट पहुंचाती है, उदासी भरी फिल्म देखती है और यहाँ तक कि अपने पिता के अस्थि कलश को भी गलती से तोड़ देती है, लेकिन फिर भी कोई फ़ायदा नहीं होता और उसके आंखों से नूडल्स नहीं निकलते।
तभी उसकी नज़र अपने प्यारे से कुत्ते पर पड़ती है। वो लड़की उस कुत्ते को अपने साथ एक जंगल में लेकर जाती है और वहाँ उसे अकेला छोड़ वापस आ जाती है। यह सब करके उस लड़की को बहुत बुरा लगता है और वो बहुत रोने लगती है। और जैसा कि उसने सोचा था, इस बार रोने पर फिर से नूडल्स निकलना शुरू हो जाते हैं और वो फिर से उन नूडल्स को बेचना शुरू कर देती है और इस बार लोग उसके नूडल्स और भी ज़्यादा पसंद करते हैं। उसके नूडल्स खाने वाले लोगों की बहुत ज़्यादा भीड़ होने लगती है। एक दिन उसे बहुत बड़े बिजनेसमैन का कॉल आता है और वो उससे कहता है कि क्या वो एक नए रेस्टोरेंट को चलाने में उसकी पार्टनर बनना चाहेगी। ये सुनकर वो लड़की बहुत खुश हो जाती है और उसके ऑफ़र को एक्सेप्ट कर लेती है। लेकिन उस लड़की को एक चिंता खाए जा रही है कि ये नूडल्स निकलना फिर से बंद ना हो जाए। तभी हम अगले सीन में देखते हैं कि रेस्टोरेंट उन नूडल्स को पसंद करने वाले लोगों से खचाखच भरा हुआ है और वो लड़की किचन में अकेली है जो किसी चीज़ को देख रही है। और हम देखते हैं उसके सामने उसके कुत्ते की एक तस्वीर है जिसे वो देख रही है, ताकि उसे देखकर उसे रोना आए। लेकिन इस बार उसे अपने कुत्ते से इतना लगाव नहीं रहता, इसलिए वो उसे देखकर रो नहीं पा रही थी। लेकिन तभी हम देखते हैं उसके कुत्ते की तस्वीर के नीचे उसकी माँ की तस्वीर लगी हुई है, जिसे देखकर वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है और रोने लगती है और उसकी आंखों से नूडल्स निकलना शुरू हो जाता है। तभी हमें पता चलता है कि अपने कुत्ते को जंगल में छोड़ने के बाद या तो उसने अपनी माँ को भी कहीं छोड़ दिया है या उसने अपनी माँ को मार डाला है। पैसा उस लड़की को बहुत ही मतलबी बना देता है और यहाँ ये मूवी ख़त्म हो जाती है। अगर आपको ये मूवी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।